Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे सी एस के हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में जो नॉन टीचिंग पोस्ट निकली हुई है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में, इसका एप्लीकेशन form आपको कहाँ से जाके डाउनलोड करना है, कौन से डॉक्यूमेंट इसके साथ अटैच करने हैं, लास्ट डेट क्या रहेगी। तो जैसे आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, यहाँ पे आपने लेटेस्ट अपडेट में देखना है, यहाँ इन्होंने जॉब नोटिस दे रखा है, तो आप यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे जैसे इन्होंने दे रखा है advertisement number two slash two zero T two two, यहाँ पे requirement of non teaching staff, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ से इसका पूरा Notification हो जाएगा आपका डाउनलोड। तो इसके यहाँ पे नीचे जाएंगे, यहाँ पे आपको इसकी एप्लीकेशन form मिल जाएगा, जिसे यहाँ पे इन्होंने दे रखे कि ये आपका एप्लीकेशन form है। तो यहाँ पे इन्होंने देख लेनी है कि कौन कौन सी पोस्ट है। तो यहाँ से जैसे हमें पता लग रहा है कि कौन सी पोस्ट है, हम उससे रिलेटेड भरेंगे, इसमें जो भी डिटेल्स वगैरह होंगी। यहाँ इन्होंने दे रखे हैं Technical असिस्टेंट ग्रेड थ्री की फाइव पोस्ट है, field assistant grade T grade one की सिक्स है, वेटनरी फार्मेसी की वन है, Clerk की वन है, लेबोरेटरी अटेंडेंट की वन है। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी, यहाँ पे आपने देख लेनी है। जैसे यहाँ पे देखे पहले आपको बैंक ड्राफ्ट नंबर, यहाँ पे उन्होंने स्टार्टिंग में ही बता रखे हैं जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उन्हें जो फीस पे करनी है फाइव सिक्सटी रुपीज़ है, और जो अदर कैटेगरी यानी एस सी, एस टी या ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट है उन्हें जो फीस पे करनी है वो वन फोर्टी रुपीज़ है, और जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है और फीमेल कैंडिडेट है उन्हें कोई भी फीस पे नहीं करनी है। तो आपने यहाँ पे अपना जो है पहले बैंक ड्राफ्ट नंबर लिख देना है, जो आपने बैंक फीस जमा करनी है। यहाँ पे जैसे उन्होंने बता रखा था कि इसके फेवर में आपने अपनी फीस बनानी है, comptroller C H K C S K H P K V Palampur payable at P S B I H P A U Palampur, इसके फेवर में आपने अपनी फ़ीस बनानी है, कौन सी डेट को बनाई है एंड कौन सी डेट को आपने अपनी फ़ीस जमा की है एंड कौन सा अमाउंट किया है, ये आपने यहाँ पे तीनों चीज़ें भरनी है। ये आपकी फ़ीस से रिलेटेड है। अगर आप वहाँ पे जैसे इन्होंने बता रखे है S C, S T, O B C या फिर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते तो आपने ये वाला करना है। यहाँ पे कैंडिडेट ने अपनी पासपोर्ट साइज फोटो लगानी है। यहाँ पे दे रखे category B and C post के लिए, और यहाँ पे ऑफिस ये आपने नहीं भरना है, ये आपने बिल्कुल नहीं भरना है, जस्ट आपने ये वाला भरना है। यहाँ पे आ जाएगा आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो आपने यहाँ पे लिख देना है। लाइक अगर आप Clerk के लिए कर रहे हैं तो आपने यहाँ Clerk लिख देना है। अगेंस्ट then next में आ जाएगा आप कौन सी कैटेगरी में कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे इन्होंने बता रखी है कि आगे उसकी कैटेगरीज बता रखी है, ये वन है, अनरिजर्व है, then deaf and hearing में, तो आपने यहाँ पे लिख देनी है कि कौन सी कैटेगरी है। तो आपने यहाँ पे लिखा है refer to item number ten below, तो आपको यहाँ पे जैसे इन्होंने बता रखा है तो आपने उस कैटेगरी में देख लेना है कि यहाँ कौन कौन सी कैटेगरी रहेगी। तो यहाँ पे आपने की कौन सी कैटेगरी है वो आपने यहाँ पे देख लेना है कि यहाँ कौन सी है। यहाँ पे जैसे इन्होंने दे रखा है कि refer to item number ten below, यहाँ से देख लेना है। जैसे यहाँ पे आपने भर देनी है अनरिजर्व है या आगे कोई इसकी अदर है तो वो आपने यहाँ पे देख लेनी है। Then यहाँ से देखें कि कौन सी है वो आप यहाँ से देख सकते हैं कि ऐसे अनरिजर्व है, शेड्यूल कास्ट है, वो आपने वहाँ पे लिख देनी है जो भी आपको स्पेस दिया होगा। Then यहाँ पे कैंडिडेट ने अपना नेम लिख देना है फुल लेटर्स में, अपना ब्लॉक लेटर्स में। यहाँ पे उन्होंने अपने फादर का नेम लिख देना है।
यहाँ पे कैंडिडेट की मदर का नेम आ जाएगा। यहाँ पे उनकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, क्या डेट ऑफ बर्थ है वो उन्होंने यहाँ पे लिख देनी है। यहाँ पे डोमिसाइल कहाँ का है, जैसे यहाँ पे लिख देना है स्टेट ऑफ डोमिसाइल, अगर आप हिमाचली हैं तो यहाँ पे आपने हिमाचली लिख देना है। यहाँ पे एड्रेस आ जाएगा आपका, कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस लिख देना है विद पिन कोड के साथ। यहाँ आपने अपना परमानेंट एड्रेस लिख देना है। यहाँ पे आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो लिख देनी है कि हाँ, जैसे अनरिजर्व में यहाँ पे जो Clerk में वैकेंसी थी अनरिजर्व में आगे जाके वो डीफ हार्ड ऑफ हियरिंग थी, यानी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में थी, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि हाँ विच you below. Then यहाँ पे लिख दें स्पेस बैंक आप कौन सी कैटेगरी से हैं, यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि फिजिकली हैंडीकैप में थी। यहाँ पे आपकी एजुकेशनल डिटेल्स आ जाएगी, फर्स्ट से शुरू कर देनी है। यहाँ पे इन्होंने क्या क्वालिफिकेशन मांगी हुई है Clerk के लिए कि प्लस टू एग्जामिनेशन या उसके इक्विवेलेंट कोई भी स्टडी की होनी चाहिए। यहाँ पे आपने पहले टेंथ की लिख देनी है, कौन से ईयर से की हुई है, कौन से सब्जेक्ट थे, कितने परसेंट थे, कौन सी क्लास थी, कौन सा बोर्ड था। Then यहाँ पे आपकी सेकंड में आपने अपनी प्लस टू की लिख देनी है, कौन से ईयर में की है, कौन से सब्जेक्ट थे, कितने परसेंट थी, कौन से बोर्ड से की हुई है। Then third में आप जैसे यहाँ पे उन्होंने आपकी जो है अगर आपने कुछ की हुई है हायर तो आप वहाँ पे लिख सकते हैं कि हाँ ये वगैरह थी। क्या आपको कभी भी किसी टर्मिनेट किया गया है, यहाँ पे आप अगर किया तो यहाँ पे अगर है तो आपने लिख देना है, अदरवाइज यहाँ पे आपने नो लिख देना है। अगर येस लिखेंगे आपको अपनी पूरी डिटेल्स भरनी है। यहाँ पे एक्सपीरियंस आ जाएगा, अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आपने लिख देना एक से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन में कहाँ पे था, कौन सी पोस्ट पे थे, क्या पे स्केल था, कितने कब से कब तक काम किया, कोई रीमार्क देना चाहते हो, कोई अदर इन्फॉर्मेशन आप इसके साथ अटैच करना चाहते हो। यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि मैंने जो भी इसमें इन्फॉर्मेशन वगैरह भरी है मेरे नॉलेज के अकॉर्डिंग सही है। यहाँ पे डेट लिख देनी है, कौन सी डेट को आप अपना एप्लीकेशन form भर रहे हैं। जैसे यहाँ पे आप पाँच अगस्त को भर रहे हैं तो आपने यहाँ पाँच अगस्त लिख देना है, पाँच अगस्त को भर रहे हैं। यहाँ पे कैंडिडेट ने अपने सिग्नेचर कर देने हैं। यहाँ अपना उन्होंने कॉन्टैक्ट नंबर लिख देना है, जो भी उनका कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा। यहाँ उन्होंने अपनी ईमेल आईडी लिख देनी है कि ये उनकी ईमेल आईडी है। Then यहाँ पे आ जाएगा इंस्ट्रक्शंस दे रखी है कैंडिडेट के लिए, उन्होंने अपना एप्लीकेशन form है उसमें करेक्ट इन्फॉर्मेशन भरनी है। अगर उनका इनकम्प्लीट एप्लीकेशन होगा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जब भी कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन के लिए आएगा उन्हें कोई भी टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा। कैंडिडेट ने अपने मतलब करने से पहले उनकी सुटेबिलिटी कर लेना है कि वो अपनी जो भी उन्होंने डिटेल्स भरी है वो सही है और यूनिवर्सिटी के पास राइट है, अगर वो चाहे तो इस पोस्ट में एडवर्टीजमेंट के पास किसी भी उससे भर सकता है। और आपने जो अपना एप्लीकेशन form सेंड करना है डिप्टी रजिस्ट्रार यहाँ पे दे रखे है कि requirement C S K H P K V W Himachal Pradesh कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर, इस एड्रेस पे आपने seventeen six zero six two pin code है। पाँच बजे से पहले पहले जो भी इसकी ड्यू डेट दी गई है वर्किंग आवर्स में आपने अपना एप्लीकेशन form सेंड कर पहुंच जाना चाहिए। अगर इसके ड्यू डेट के बाद आता है तो अ, मतलब अगर एक्सेस को जो है कैंसिल कर दिया जाएगा। Then यहाँ पे इन्होंने पूरा दे रखा है, ये आपका रहेगा एप्लीकेशन form अटैच करना है। इसके साथ साथ आपने एक अपना कैटेगरी कहा जाएगा, कौन सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, इसकी एजुकेशनल सर्टिफिकेट अटैच करना है, डेट ऑफ बर्थ रहेगा, हिमाचली बोनीफाइड का रहेगा, आपकी फीस वगैरह इसका रहेगा। ये आपने जो सारे हैं इसके साथ अटैच करने हैं डॉक्यूमेंट है। और लास्ट डेट जो इन्होंने दे रखी है तीस अगस्त दो हज़ार बाईस है, जो कैंडिडेट नॉन ट्रिपल एरिया से बिलोंग करते हैं और जो कैंडिडेट ट्रिपल एरिया से बिलोंग करते हैं उनकी पंद्रह सितंबर दो हज़ार बाईस रहेगी। और आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है वो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू भेजना है। यहाँ पे इन्होंने दे रखे हैं कि आपको एड्रेस यहाँ पे इन्होंने एंड में भी दे रखे है, आपने इस एड्रेस पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है सेंड करना है। ये आपका एड्रेस रहेगा। देन यहाँ पे इन्होंने दे रखे कैंडिडेट ने अपना एप्लीकेशन वगैरह देख लेना है, जो भी उसमें डिटेल्स है कि हाँ कौन कौन सी हैं। और डॉक्यूमेंट इन्होंने बता दिए कि आपको यही अटैच करने हैं, कोई भी ऐसा मिसमैच नहीं होना चाहिए इसमें। और ये जो वैकेंसीज हैं ये उन्होंने पहले ही बता रखा है कॉन्टैक्ट बेसिस पे रहेगी, जो आपको यहाँ पे बता रखा है आपका जो पे स्केल रहेगा उसका सिक्सटी परसेंट आपको जो है पे किया जाएगा। क्वालिफिकेशन उन्होंने यहाँ पे बता रखी है क्या क्या रहेगी, जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करा उनकी जो एज है अठारह साल से ज़्यादा होनी चाहिए। यहाँ पे उन्होंने एड्रेस दिया हुआ, आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है इस एड्रेस पे सेंड कर देना है। और अगर कैंडिडेट एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता है तो उन्होंने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो अलग अलग भेजना है और उसमें जो फीस भी उनको अलग अलग जमा करवानी पड़ेगी। जैसे एस सी एस टी वालों को वन फोर्टी रुपीज़ की फ़ीस है और जो कैंडिडेट पी डब्ल्यू डी कैटेगरी में या फिर वुमेन कैंडिडेट है उन्हें कोई भी फीस पे नहीं करनी है। देन वही सब कुछ आपको यहाँ से मिल जाएगा कि हाँ क्या क्या डिटेल्स है। यहाँ आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। ये जो डिटेल्स है ये आपने नहीं भरनी है। यहाँ पे इन्होंने पहले ही बता रखा है ये ऑफिस यूज़ के लिए है कि हाँ ये जस्ट आपने बाकी डिटेल्स भरनी है। अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है ब्लॉक लेटर्स में भरना है जो इन्होंने यहाँ पे दी हुई है, और जो जो आपकी डिटेल्स रहेंगी वही भरनी है। यहाँ पे आपने लिख देनी है लिस्ट ऑफ एनक्लोजर्स, यानी आपने कौन कौन से अटैच किए हुए डॉक्यूमेंट वो बता देनी है कि हमने इसकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी अटैच किया है, इसकी अटैच की है, वो सारे डॉक्यूमेंट की आपने यहाँ पे इसके साथ लिस्ट अटैच कर देनी है।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।